इसमें क्या है इसमें क्या है इसमें क्या है कि इसमें है कैंडल होल्डर मैंने अगाई यह हो में सेंटर का प्रोडेक्ट है यह आप देख सकते हैं यह कुछ पाइम नाइटि नाइन का है पर इसमें मैंने पे किया है 528 तो यह कुछ इस तरह से आता है अब देख सकते हैं प्राइस के कंपरेजिंग मुझे यह थूड़ा साइज में छोटा लगा है क्योंकि यह आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरह से आता है इसमें आपको यहां पे टी लाइट कैंडल लगाने के लिए स्टैंड मिल जाता है जिसे आपको इस कुछ इस तरह से लगाना है आप इस कोजी कोनर बनाने के लिए आप इसे कोजी कानर पे भी रख सकते हैं बट फूड हैंगिंग मंगाया था इसे मैं अल्ड़ी खोल के चेक कर लिया था यह बहुत ही जरूई था यह प्लास्टिक का है तो यह कुछ इस तरह से आया है तो यह कुछ इस तरह से हैं बट फूड इसे हैंक करना होता है इसे यहा इसके साथ कुछ मैंवल दियैंवए है इसके साथ यह स्क्रू आ जाते है इस कुछ इसथे इसकुछ तरह से लिए होजाता है और इससे अपनी बी度 मिन्टे पर आप यह कहीं teenager सकते है फूर बट झाल झाल तो मैंने यह एक लैंब मंगाई है मून लैंब तो चलिए सिर्फ देखते हैं यह कैसे इसके साथ एक मैनुवल भी आता है मैनुवल कुछ नहीं है यह कुछ बैटरी को लगाना है चार बैटरी दी हुई है पर इसमें लगानी तीन बैटरी गाइस चलिए देखते हैं यह वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है कुछ अधोर नहीं है गाई झाल गाइस मैं से रिटन में डालोंगी तो मैं आपको बता दू यह हैं मैं अधों का प्रोड़िक्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि यह वर्क ही नहीं कर रहा है तो मुझे यह रिटन में डालना पड़ेगा तो आप देख लीजिए आप मंगाने से पहले रिव्यू जरूर देखेगा मैंने भी रिव्यू देखा था मुझे तो रिव्यू में सब टिक लग रहा था पर यह क्यों ऐसा है पता नहीं चलिए हम खोलते अपना next product यह मेरा next product चलिए देखते हैं इसमें क्या है तो यह कुछ इस तरह से पैकिंग है तो यह है स्टार यह मैंने स्टार ओडर किया था चलिए देखते हैं और नो इसमें बैटरी नहीं है सो के मुझे बैटरी लगानी पड़ेगी के में आपको बैटरी लगा के चलिए अपपोड़ेग। पड़ा के अपपार के मुझे बैटरी लगानी आपको झालिए झाल झाल